Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. तो आज मैं आपके लिए एक Shivratri special Alta design लेके आई हूं, जिसमें कि आपको अपना कोई भी रेडीमेड आलता यूज़ नहीं करना है जो कि आप मार्केट से लाते हैं। इस आलता design को मैं आपको एक एक्सपायरी प्रोडक्ट से बनाना बताऊंगी, जिससे कि आपका वो एक्सपायरी प्रोडक्ट भी यूज़ हो जाएगा और आपका जो ब्यूटीफुल आलता design भी रेडी हो जाएगा। इस आलता design के लिए मैंने कौन सा एक्सपायरी प्रोडक्ट यूज़ किया है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। जो ये आलता design आज मैं आपको बताऊंगी वो पानी डालने पर भी रिमूव नहीं होगा, ये वाटरप्रूफ आलता design होगा। और इसको रिमूव कैसे करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
अभी आपने जो ये आलता design की पिक्चर्स देखी, ये मेरे पुराने वीडियोस की पिक्चर्स हैं। अगर आपने मेरे पुराना आलता design के वीडियो नहीं देखे हैं और आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और वीडियो के एंड में भी आप चेक कर सकते हैं। तो आज का जो ये आलता design है मैंने कैसे बनाया है वो मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए मैंने अपनी ये एक्सपायरी एक लिपस्टिक है, ये वाटरप्रूफ लिपस्टिक है और इसी को मैंने आज यूज़ किया है आलता design को बनाने के लिए। और ये ख़त्म भी हो चुकी है लगभग और ये बहुत ज़्यादा पुरानी एक्सपायर्ड नहीं है, अभी इसको एक्सपायर हुए वन वीक ही हुआ है लगभग। तो इसी को मैं आज रीयूज़ करने वाली हूँ। तो आपको ध्यान रखना है, आपको वाटरप्रूफ लिपस्टिक ही लेनी है इस आलता design को बनाने के लिए। जो नॉर्मल क्रीमी लिपस्टिक आती है उस लिपस्टिक को आपको यूज़ नहीं करना है इस आलता design को बनाने के लिए, उससे ये आलता design नहीं बनेगा। इसके लिए आपको यही वाटरप्रूफ और मैट फिनिश में जो लिपस्टिक है वही लेनी है। अगर आपके पास रेड या मजेंटा कलर में लिपस्टिक है तो आप उसको इसमें आलता design को बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी जो ये आलता design बना रही हूँ मैं इसी लिपस्टिक को यूज़ करके बना रही हूँ और ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाती है और ख़त्म भी हो चुकी है। तो इसके लिए मुझे यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा लिपस्टिक यूज़ करना है ताकि ये मेरे दोनों पैरों में इस लिपस्टिक का यूज़ हो जाए। तो यहाँ पर मैं अपने अंगूठे में ये वी शेप का design बना रही हूँ और अंगूठे में ये वी शेप का design बनाने के बाद बाकी फिंगर्स में भी इसी तरह का हम वी शेप का design बना लेंगे सारी फिंगर्स में। उसके बाद मैं इसके ऊपर आपको design बनाना बताऊँगी। अगर आप किसी डांस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं जैसे कि Bharatnatyam और कथक, तो उसके लिए भी आप इसी टाइप से आलता design बनाकर यूज़ कर सकते हैं और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और हाथों में भी इसी का आलता बनाकर आप लगा सकते हैं, जो कि, अ, स्वेटिंग होने पर यानी कि पसीना आने पर भी आपके कपड़े इसमें ख़राब नहीं होंगे। और जो डांस परफॉर्मेंस होती है उसके लिए आपके लिए ये आलता design इससे बनाएंगे तो बहुत ही बेस्ट रहेगा। अगर आपको आलता design बनाना नहीं आता है तो भी आप ये आलता design इजीली बना सकते हैं क्योंकि ये फैलेगा नहीं और ये बहुत ही सिंपल और इजी design मैं आपको बता रही हूँ। पहले आपको ऊपर एक वी बनाना है और फिर नीचे एक वी बनाना है और इसी तरीके से आपकी ये वी शेप दोनों साइड से रेडी हो जाएगी। इस आलता design से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं।
सेम इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए इसी पैटर्न को हम अपने पूरे पैर में लगा लेंगे और जो बैक साइड का एरिया है उसमें भी हम इसी design को बना लेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी कि ये alta design को आप कैसे रिमूव कर सकते हैं और मैं पानी डाल के भी आपको दिखाऊंगी। ये वाटरप्रूफ alta design है कि पानी डालने पर भी ये alta design रिमूव नहीं होगा। तो design को यहाँ पर फाइनल टच देने के लिए मैं यहाँ पर ये वाइट रंग का नेल पेंट का यूज़ कर रही हूँ। ये मैट फिनिश में है और यहाँ पर ऊपर इसमें एक नोज़ल लगी होती है, ये ट्यूब फॉर्म में आता है और ये नेल पेंट आपको ईजिली किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से ले सकते हैं। और ये मैट फिनिश में है वाइट रंग का ये नेल पेंट, तो इसी से मैं ये design का फाइनल टच दूंगी। और यहाँ पर ये वी शेप का जो design मैंने बनाया है, यहाँ पर मैं ये वाइट रंग के डॉट दे दूँगी इसी से, और बाकी सारे design में भी हम इसी तरह से वाइट रंग के डॉट दे देंगे तो हमारा ये design काफ़ी सुंदर लगने लगेगा। और अगर आपके पास ये ट्यूब वाला नेल पेंट नहीं है तो वाइट रंग का आपका जो नॉर्मल वाला मैट फिनिश का नेल पेंट आता है वो ले सकते हैं। और ये जो डॉट मैं बना रही हूँ, इस डॉट को बनाने के लिए आप टूथपिक का यूज़ कर सकते हैं। इससे पहले मैंने अपने और भी जो alta design के वीडियो बताए हैं उसमें मैंने टूथपिक का यूज़ किया है और नॉर्मल वाला white paint, white nail paint use किया है। सेम ऐसे ही डॉट आप टूथपिक की हेल्प से भी बना सकते हैं अपने नॉर्मल नेल पेंट को लेकर। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं कि टूथपिक की हेल्प से मैंने ये डॉट कैसे बनाए हैं तो उसके पुराने वीडियो के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो अभी आप हमारे design का फाइनल लुक देख रहे हैं। यहाँ पर मैंने गोल्डन पायल को वियर किया है, बट मैं बाद में चेंज करके इसमें सिल्वर पायल ही यूज़ करूँगी, वो ज़्यादा बेटर लग रही थी। design को बनाते हुए यहाँ पर मैंने रेड मैट बिछाया हुआ था, बट मैं मैट को हटाकर यहाँ पर फ्लोर के ऊपर भी आपको ये design दिखा रही हूँ। देखिए वाइट के ऊपर भी और उभर कर दिख रहा है ये design, कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। तो अब मैं आपको पानी डाल के भी दिखा रही हूँ और ये फिंगर की हेल्प से मैं आपको रब करके भी दिखा रही हूँ। रब करने पर भी ये रिमूव नहीं होगा और ये बिल्कुल वाटरप्रूफ alta design बना है और पानी डालने के बाद तो ये और भी ब्यूटीफुल लग रहा है। तो चलिए आइए आप बात करते हैं कि इस alta design को हमको रिमूव कैसे करना है। तो रिमूव करने के लिए मैं आपको अपने उस design को रिमूव करके नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि मैंने इतनी मेहनत से वो design बनाया तो मैंने सोचा क्यों ना मैं उसको अपने पैरों पर लगा कर रखती हूँ कुछ दिन के लिए। तो मैंने यहाँ पर आपको हाथ पर ये design सेम design में आपको बनाकर दिखा रही हूँ और उसी को मैं रिमूव करके दिखाऊंगी। ड्राई होने के बाद मैंने यहाँ पर एक क्लिनजिंग मिल्क लिया है, और अगर आपके पास क्लिनजिंग मिल्क नहीं है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जगह पे आप कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल या आपके घर में कोई भी रेगुलर लोशन आप यूज़ करते हैं उससे आप इसको रिमूव कर सकते हैं। कोई भी क्रीमी टेक्सचर वाली कोई भी क्रीम होगी या फिर कोई भी ऑयल या फिर आपके पास आमंड ऑयल या फिर आप कोकोनट ऑयल कोई भी ऑयल ले सकते हैं इसको रिमूव करने के लिए। उसके बाद वाइट डॉट को रिमूव करने के लिए मैंने यहाँ पर ये रिमूवर का यूज़ किया है, जो नेल पेंट छुटाने के लिए रिमूवर यूज़ करते हैं। और उसके बाद नॉर्मली आप अपने पैरों में कोई भी लोशन लगाकर उसको मॉइस्चराइज़ कर सकते हैं।
अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरा वीडियो आप फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मैंने इस एक्सपायरी प्रोडक्ट को रीयूज़ करा है, आपको ये वीडियो कैसा लगा है। तो इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूँगी। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.